बल्गुल अने चित्र बदलाईलों देखाई रहूँचे आखरेक काया परीबड़ों काम करी गयाँचे राजकी विशलेशक अने वरिष्ट पत्रकार आपणी साथे जुडायेलाचे अवदेश जी आपसे जानना चाहेंगे कि एक जो नतीजे दिखाई रहे थे जो एकजीट पोल के या चर्चा हो रहे थी एक्सपर्ट्स भी कह रहे थे कि इस बार कॉंग्रेस बनाने जा रही है सरकार लेकिन ऐसा क्या हुआ पिछले चंद महिनों के अंदर कि ये चित्र पलटता दिख रहा है और मामा फिर एक बार सरकार पे बैठते दिख रहे है कि क्रिष्णा शिराज सिंग चौवान जी ने पिछले चार मेने पहले या पांच मेने पहले जो लाड़ी लक्ष्मी योजना चालू की लाड़ी वहना योजना उसका काफी इंपक्ट पड़ा महिलाओं ने बढ़ चड़ के बोड़ दिया है बीजेपी को जो चार मेने पह चार बजन जब देखेंगे तो फाइट नेक होगी मदब 110 115 120 चीटों के उसमें खेल होगा जरूर दिखाया कि 150 भी जा सकते हैं और कि दूसरे किसी ने दिखा 130 पे कांग्रेस आ सकते हैं बट बीजेपी ने लास्ट लास्ट में बहुत मैंज किया लाड़ी बैना योजना हो चार सिखो कमा योजना हो जो भी योजनाय लेके आए हैं चुकि कांग्रेस ने सिर्फ कहा है और बीजेपी करके दिखा दी उसका एक इंपेक्ट तो है अभी जो मैंने फिल्ड में भी देखा और यही दुझान जो भी दिख रहे हैं उसमें भी लग रहा है बिल्कुल काट कि कांग्रेस ने अपनी तैयरी पिछले तीन चार दिन से चल रहा है उनका बिल्कुल मंथन चल रहा है यहां ले जाएंगे करनाटक ले जाएंगे लेकिन वो इस्तीति बने तब अभी दो बज़े तक तो पहली इस्तीति क्लियर हो कि किसकी सरकार बन रही है अगर बीजेप आगे है थोड़ा मार्जीन से चल रही है और कमल नाजी अपने कारियाल या आगे जाएंगे जीतेंगे देखिए आगे चलके अभी ते शुरुवाति रुजान है 110-108-100 किसी मिलब कहीं आगे कहीं पीशे चल रही है वालियर रीजन और बिंद ये दो में रेक्टर अगर ये दोनोंने कांग्रेस को साथ दिया जिस तरह से मुझे लग रहा है देंगे उसमें कांग्रेस बड़ा जाए ये जैरे दब्बा खुल शे त्यारे खबर पड़ से कांग्रेस नो घोडो आगल वधे छे केम पर त्या सुधी तेलंगाना नी पन बात करिए विहार भाई वश्णों आपनी साथे जुडायला से विहार भाई तेलंगाना नी अंदर एउ तो देखाई रहोचे कारण के ओगणिस पर बेजार अधार नी अंदर जे समेटाई गई ती कांग्रेस त्यारे बहुमतिना आख सुधी शरूआती रुजान नी अंदर पहुची गई छे आ तमारी वाद साची छे के बेलाट पेपर खुलिया छे ने शरूआतना जे ट्रेंड जत्यारे देखाई रहा छे प्रमाने कंग्रेस लगभग और धो अड़त बी आरेस करता केसी आर करता आगल चाली रही छे आनु एक कराने छे के एलोकोने खेय टैलागावे बी वहत्मकरीत लग्त का करता आगल ऑवन एक यूनिट तरीके लड़िऊ छे केसी आर नी नीती हो निसा में इतले जे केसी आरे जे कई पण आप आतला साड़ा आट वर्स नू आपने जे सासन कई सकी है एक वस्तु आपने बुल्वी ना जुए के केसी आर ने पेले थी खबर आती ने उस्वरुवा थी के तो आवे चू के एमने राष्ट्रिया फलक पर जवुँछे एमने बहुँ क्लियर गट कई जी दूँछे आने एना माटे जेमने पार्टी नू नाम चेंज करूँछे डिले क्याक ये वस्तु जे एमने राष्ट्री फलक उपर एक राष्ट्रीय नेता तरीके एमने मोधी नी सामय आवूँछे ये कदा चाहियाना लोकों ने पसंद नथी पड़ी रही हुँ कि तम्हें पेला अमारू विचार करो आ राज्या आपणा माटे आपने लिदूछे तम्हें लड़त लिदूछे तम्हें मरण पथारी ये पड़े आता जेते वकते वह आपने याद पावा मागीश के जारे तेलंगाना नी चलोल चाली रही है ती केसी यार आमरन उपवा सुपर उत्रया ताने आपकोंग्रेस पासे थी जमने आ राज्या मेल गूँछे ये आपधा परी बढ़ो छे लोकों ने ख्यालावी रहो छे कि जेना माटे लिदूछे येन तम्हें द्यान नतियाप ताने आज वस्तान माँ वसुंद्रा राजे मोटी लीड थी आगल चाली रहा से पांच हजार मतो थी जालर पार्टन बैठक पर्थी वसुंद्रा राजे त्यारे आगल चाली रहा से राणी विन तरफ आगल वधी रहा से राजस्तान माँ मोटी लीड त्यारे वसुंद्रा राजे मेडवी लीदी चे ने भारतिये जनता पार्टी एपाण 103 बैठक इटले कि जिजे जादू यांकडों चे सरकार बनावानों बहुमत नो एपाण पार करी लिदो चे शरुवाती रुजान नी अंदरज त्यारे 9 आगया से ले 9 ने सवा नौवा गया से हम कहो पंड एक कल्लाक सवा कल्लाक नी अंदर शरुवाती रुजान नी अंदर अज राजस्तान मा भारतिये जनता पार्टी हर खाई यह वा सबाचार मली रहा से ने मापन जैरे राणी आगर चाली रहा से जैमने डैमेंज कंट्रोल मां मोटी भूमी का निभावी से राजकिये विशलेश्वका ने वरिष्ट बत्रकार रामकुमार कौशिक अमारी साथे जोड़ाया से रामकुमार जी स्वागत आपका संदेश न्यूज में भारतिये जनत आगर दी रुजान आ रहा है कहानी कुछ और वैया कर रही है क्या वज़े इसके पीचे पृग्धिर अपर आप राजिस्तान में कोई बदलना चाहते हैं, जैसे एक मारवाडी काहवत भी है, कि मारवाड के जो ब्यापारी होते थे दो अकाउंट रखते थे, एक एक अकाउंट में जरासा भी अगर पैसा कम होता तो अपना दूसरा अकाउंट यूस्तामाल करना शुरू कर देते थे, तो ह सर आगे भी आपसे अपडेटेट एंगे अपडे intimल डेते रहेंगें चरचा बात चीर करती रहेंगे आपडेट करेंगें मुटा समाचार के कौण आगर चाली रहा हुचे रुजान कई तरफ नो ट्रेंड सेर्ट करी रहां जैे मारी सर्योगी क्रिषना मारी साथे जोड़ाया जे क्रिश्णा पासे दी जानिए क्रिश्णा बिल्कुल नुपूर अत्यारे 36 गड़ना जे रुजान सामे आवी रहा छे बन्ने वच्चे कांटे की टक्कर जोवा मली रही ची कारांगे भारती जंता पाटी एक टारीस बैठक पर आगल चाली रही चे तो क पेश बगेडे पोता ना चहरा पर लड़वाने कोशिश करी हती परन्तु भारती जंता पाटी मां थी कौन चहरो छे ए छली घड़ी सुधी स्पष्ट नौतू करवा मां आवी और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ना चहरा पर 36 गड़ होए के मध्यर प्रदेश होए के राजिस्थान होए एनी चुनड़े लड़वा मां आवी हती और छेला घड़ा समय थी ओक एवातू हतू के 36 गड़ मां चाने के भारती जंता पाटी लड़ी नती रही परन्तु तेम चे ता रुजान मां तो अत्यारे बन्ने वच्चे सारी एवी काटे के टकट जोआ उमल रही चे परंतु एक मोटो चहरो रमन सी जेवो मुख्य मंतरी रही चुक्या चे 5 वर्ष माटे 36 गड़ मां पुर्व मुख्य मंतरी रमन सी अत्यारे 15 चली रहा चे अनि कौंगरेस अत्यारे जेरी ते देखा रही चे प्रदेश गड़ मां रुजान मां के आगल चाली रही छे एकज़ेट पोल मां जेवरी ते कहवा मां आऊतू होतू के करें तो राजस्थान मां भाजपने कॉंग्रेस वच्चे खरा खरी नो जंग जुवा मली रही छे कारंगे टॉंक बैठक पर थी कॉंग्रेस ना सचीन पाइलट रत्यारे आगल चाली रही छे सरदारपुरा बैठक पर थी मुख्य मंत्री शोग गहलो तत्यारे आगल चाली रही छे राजस्थान मां जेरी ते जोवा मली रही छे 103 बैठक पर अत्यारे भरते जिंता पाटी कॉंग्रेस तत्याशी बैठक पर आगल चाली रही छे रामकुमार कौश्रिक आपने साथ राजस्थान दी जोड़ाई गाचे रामकुमार जी जिस तरह से अभी चित्रे सामने आ रहा है भरते जंता पाटी सौके पार पहुंच चुकी है कॉंग्रेस अभी पीछे चल रही है लेकिन जैसे बोला जा रहा था कि कॉंग्रेस में अ राजस्थान में आप ये नहीं कह सकते कि आशो गयलोत की हार है जिस तरह के परिणाम अभी जिस तरह रोज़ान अभी दिख रहे हैं वो जिस तरह के परिणाम आने की संभावना हैं उसंमें अशो गयलोत तो जीत ही जाएंगे मैं उनके चुमी के बात नीं कर रहा हूं ging गैलोत के अगर साथ होती तो परणाम कुछ अलग हो सकते थे तो अशोग गैलोत की हार तो इसे नहीं कहाए सकता हाँ यह मैं यह कह सकता हूँ कि इस वार राजिस्थान के चुनाबों में चाहे कॉंगरेस ओ चाहे बीजे पी ओ दोनों ही पार्टियों ने बहुत ही खराब पार्टियों का चुनाब का जो कैम्पेंड था चुनाब की रणनीती थी वो किसी भी तरीके से उसको इस्तर यह नहीं कहाए सकता है उसका इस्तर बहुत कमजोर रहा है राजिस्थान में सिर्फ अशोग गैलोत अकेले थे जो चुनाब लड़ते दिखाई दे रहे थे उनक बीजेपी के रणनीती कार अपना लोहा मनवा चुके हैं पूरे देश में हर चुनाब में पंचायत से लेके लोकसवा तक उनकी रणनीती की चर्चा होती है और लेकिन राजिस्थान के चुनाब में इस बार बीजेपी वो उस तरह की रणनीती एपलाई करने से उस तरह की रणिनीती लाने में पता नहीं क्यों चुक गई इसका जबाब तो बीजेपी के आला कमान में जो दिली में बैठे लोगें वही दे सकते हैं बट अगर बीजेपी ने ठीक से चुनाम रड़ा होता तो परिणाम बीजेपी के पक्ष में भी बहुत अच्छे जा सकते थे यानि कि बीजेपी को कॉंग्रेस को आज की तारीक में अलगार हम देखें आ है तो गैहलोट के Due drastically कि अपनी अरण के कारण उन्हों ने कांग्रेस को प्लसमें किया है यानि कांग्रेज बहुत बुरी सितिम होसकती थी लेकिन वहीं अगर बीजेपी ने आच्छा economist को किया है पर जे बेलकुल आप जुडे रहेगा हमारे साथ एकले राजस्थान मा जे विरीत कहवाई रहुचे हजू बनने वच्ची घणी काटे की टककर जुआ मली रहीचे परन्तु सौ बैठेक ने पार अत्यारे भारतिया जनता पाटी पहुंची गई छे अन्या तमाम चारे चार जोना जे अत्यारे परिणाम सामे आवी रहाचे जे रुजान सामे आवी रहाचे सतत आपने बतावता रहेशू